हेलो स्टूडेंट, हमने कल kaksha 8 के अध्याय 6 दहन और ज्वाला के अभ्यास प्रश्नों से प्रश्न संख्या 5 तक के प्रश्नों को और उनके उत्तरों को आपके सामने प्रस्तुत किया था। आज हम प्रश्न संख्या 7 से स्टार्ट करेंगे। प्रश्न संख्या 6 तक आपको हमने कल विस्तारपूर्वक जानकारी और इससे संबंधित जितने भी प्रश्न हो सकते थे हमने कल सॉल्व करा दिए थे। आज हम प्रश्न संख्या 7 से स्टार्ट करेंगे। ध्यान देंगे बच्चों, प्रश्न संख्या 7 देखेंगे। ईंधन के ऊष्मीय मान को किस मात्रक द्वारा प्रदर्शित किया जाता है? ईंधन के ऊष्मीय मान को किस मात्रक द्वारा प्रदर्शित किया जाता है? मात्रक पूछ रहा है, किसका पूछ रहा है? ईंधन का ऊष्मीय मान। ठीक है, तो ईंधन के ऊष्मीय मान को किलो जूल प्रति किलोग्राम, किलो जूल प्रति किलोग्राम मापक द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। ये उत्तर हो गया। प्रश्न संख्या 8 देखेंगे बच्चों, आपको बताना है कि सी ओ टू किस प्रकार से आग को नियंत्रित करता है। देखेंगे इसका उत्तर। पेट्रोल और विद्युत उपकरण जैसे ज्वलनशील पदार्थों में लगी आग को बुझाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड सबसे अच्छा अग्निशामक है। होता क्या है बच्चों कि पेट्रोल और जो विद्युत उपकरण में आग लगती है तो इसमें पानी का प्रयोग तो बिल्कुल निषेध। पानी की कार्बन डाइऑक्साइड सबसे अच्छा, कार्बन डाइऑक्साइड का मात्रक होता है, इसको हम प्रतीक चिन्ह में लिखते हैं सी ओ टू। अब कह रहा है कि सबसे अच्छा कार्बन डाइऑक्साइड अग्निशामक है। ऑक्सीजन की तुलना में अधिक भारी होने के कारण सी ओ टू आग को एक कंबल की तरह लपेट लेती है। इससे ईंधन और ऑक्सीजन का संपर्क टूट जाता है, अतः आग नियंत्रित हो जाती है। सी ओ टू का एक अन्य लाभ यह भी है कि सामान्यतः यह विद्युत उपकरणों को हानि नहीं पहुंचाती। सिलेंडरों से छोड़े जाने पर सी ओ टू बहुत तेज़ी से फैलती है। सी ओ टू बहुत तेज़ी से फैलती है और ठंडी हो जाती है। तो इसका अर्थ हमने जाना बच्चों कि जो सी ओ टू होती है ये ईंधन से और ऑक्सीजन से इसको संपर्क तोड़ने का कार्य सी ओ टू करती है। देखो ऑक्सीजन का जहाँ तक जब तक उसको ज्वलनशील पदार्थ को ऑक्सीजन जब तक प्रोवाइड नहीं होगी, जब तक ऑक्सीजन ओ टू नहीं मिलेगी तब तक आग नहीं लग सकती। ठीक है बच्चों, और सी ओ टू का कार्य क्या होता है? ये ईंधन से और ऑक्सीजन के बीच में बांध उसको तोड़ने का कार्य करती है, जिससे आग बुझ जाती है। ठीक है, प्रश्न संख्या अब देखेंगे यहाँ पे, अतः यह न केवल आग को चारों तरफ से घेर लेती है बल्कि ईंधन के ताप को भी कोई हानि नहीं पहुंचाती, इसलिए यह अति उत्तम अग्निशामक है। प्रश्न संख्या 9 देखेंगे। हरी पत्तियों को हरी पत्तियों के ढेर को जलाना कठिन होता है, परंतु सूखी पत्तियों में आग आसानी से लग जाती है। समझाइए ऐसा क्यों होता है? देखेंगे बच्चों, हरी पत्तियों को जलाना कठिन होता है। हरी पत्तियों को आप देखते हैं कि जलाना बहुत कठिन होता है, परंतु सूखी पत्तियों में आग आसानी से लग जाती है, क्योंकि हरी पत्तियों में जल अधिक मात्रा में उपस्थित होता है, जो हरी पत्तियों को जलने में प्राप्त होने वाली जो ऊष्मा होती है उसे अवशोषित करके वाष्पित कर लेता है। जो हरी पत्तियों को जलाने के लिए दी गई ऊष्मा को अवशोषित करके वाष्पित हो जाता है और पत्तियों के ताप को उसके ज्वलन ताप तक बढ़ने नहीं देता, जिसके कारण हरी पत्तियाँ तब तक आग नहीं पकड़ पाती जब तक सारा जल वाष्पित न हो जाए और उसका ताप उसे ज्वलनांक तक न पहुँच जाए। होता क्या है बच्चों कि हरी पत्तियों में अधिक मात्रा में जल होता है और जहाँ पे जल होगा वहाँ पे आग आसानी से ज्वलनशील नहीं होगी, उसका ताप उसके ज्वलनांक तक पहुँच नहीं पाता है, जिस कारण से वहाँ पे हरी पत्तियों में आग आसानी से नहीं पकड़ती। सूखी पत्तियों में पानी नहीं होने के कारण ये जल्दी आग पकड़ लेती है, क्योंकि इनको जलाने के लिए दी गई ऊष्मा इनके ताप को शीघ्र ही इनके ज्वलन ताप तक पहुँचा देती हैं और ये जलना शुरू हो जाती हैं। ये इसका उत्तर हो गया प्रश्न संख्या नौ का। प्रश्न संख्या दस देखेंगे बच्चों। प्रश्न संख्या दस देखते हैं बच्चों। सोने और चांदी को पिघलाने के लिए स्वर्णकार ज्वाला के किस क्षेत्र का उपयोग करते हैं और क्यों? उत्तर देखिए बच्चों इसका क्या हो जाएगा। सोने और चांदी को पिघलाने के लिए सुनार ज्वाला की नीली लौ वाले अदीप्त क्षेत्र अर्थात ज्वाला के सबसे बाहरी भाग का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ज्वाला का यह क्षेत्र सबसे गर्म क्षेत्र होता है और सोना एवं चांदी जैसे धातुओं का गलनांक बहुत अधिक होता है, इसलिए उन्हें पिघलाने के लिए अधिक ऊष्मा की आवश्यकता होती है। लो ये है, जैसे आग ये निकल रही है तो यहाँ पे किनारे के बीच में यहाँ पे कम ऊष्मा होगी और किनारे पे आग की ऊष्मा ज़्यादा होती है, तो किनारे पे लगाते हैं, उसे किनारे की लौ प्रदान करते हैं, जो आपका सोना और चांदी से बनी हुई कोई वस्तु होती है, जिससे क्या होता है कि वो अधिक ऊष्मा प्राप्त होने के कारण जल्दी पिघल जाती हैं। सोने और चांदी की वस्तुएँ का गलनांक अधिक होता है, उनको अधिक ऊष्मा की ज़रूरत चाहिए, इसलिए और जो ऊष्मा होती है नीली लौ में ज़्यादा होती है। आपने देखा होगा आग को ध्यान से देखेंगे तो नीली लौ भी उसमें होती है और लाल लौ भी होती है, तो नीली लौ जो होती है उसमें ऊष्मा अधिक होती है।
अब प्रश्न संख्या ग्यारह और बारह कल के अध्याय में देखेंगे बच्चों। धन्यवाद।